नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। नेटफ्लिक्स, आपको पता है दुनिया के अंदर बहुत ही बड़ा एक ओटीटी प्लेटफॉर्म है नेटफ्लिक्स। अभी नेटफ्लिक्स इतना बड़ा है कि नेटफ्लिक्स भारत के अंदर कौन से नेटवर्क से नेटफ्लिक्स को देखा जाता है उसका डिटेल्स भी रखते हैं और हर महीने इसका एक लिस्ट भी यहाँ पर पब्लिश करते हैं कि भारत के अंदर कौन से ब्रॉडबैंड कंपनी से जो सबसे अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर दे रहा है और इस जगह के अंदर बीएसएनएल कंपनी जो वो काफ़ी ज़्यादा पीछे चला जाता है। बीएसएनएल कंपनी अपने भारत फाइबर सर्विस तो प्रोवाइड कर रहा है, फाइबर ऑप्टिक्स की मदद से सर्विस तो प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन नेटफ्लिक्स के आईएसपी इंडेक्स के अंदर बीएसएनएल का नाम काफ़ी नीचे है। क्यों मैं ऐसा बता रहा हूँ, क्या कुछ प्रॉब्लम्स अभी बीएसएनएल के साथ हो रहा है, उसी के साथ कौन कौन सी कंपनी सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है, कौन कौन कंपनी काफ़ी ज़्यादा खराब परफॉर्म कर रहा है, पूरा डिटेल्स बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा अपडेट है। आपके और हमारे चैनल Tech Scan के ऊपर चल रहा है एक मेगा गिव है, जहां पर आपको मिलने वाला है एक ब्रांड न्यू Iphone 13। किस तरीके से गिव के अंदर पार्टिसिपेट करना है, वीडियो डिस्क्रिप्शन पर पहला लिंक है गिव वाले वीडियो लिंक, उस वीडियो को देखो, टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो करो और सिंपली एक महीने के अंदर आपको मिल सकता है एक ब्रांड न्यू Iphone 13 का एक सौ अट्ठाईस जीबी वेरिएंट। चलिए वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों दिसंबर महीने के अंदर netflix ISP index के अंदर जो जो कंपनी था, काफी सारे ऐसे कंपनी है जो फर्स्ट पोजीशन से लॉस होकर सेकंड या थर्ड पोजीशन के अंदर आ चुका है। netflix ISP index बहुत ही ध्यान से बनाया जाता है, जहां पर फॉर एग्जांपल आप नेटफ्लिक्स वॉच कर रहे हैं भारत के अंदर, हो सकते हैं कि आपके जो मोबाइल फोन है या आपके लैपटॉप है, जो भी डिवाइस से आप नेटफ्लिक्स को स्ट्रीम कर रहे हैं वो किसी ब्रॉडबैंड नेटवर्क से कनेक्टेड है। फॉर एग्जाम्पल आपके घर पर वाईफाई कनेक्शन है या आप नॉर्मली केबल ब्रॉडबैंड की मदद से यूज़ कर रहे हैं। तो नेटफ्लिक्स एक हिसाब रखते हैं कि कौन सा ब्रॉडबैंड कंपनी से हमारा कंटेंट देखा जा रहा है और उसका स्पीड नेटफ्लिक्स देखने के वक्त कितना आ रहा है। तो जितना अच्छा स्पीड यहाँ पर आएंगे उतने अच्छे तरीके से नेटफ्लिक्स जो वो यहाँ पर स्ट्रीम होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ऐसे जगह के अंदर जो फास्ट हुआ है यहाँ पर मेनली काफ़ी सारे कंपनी है जो 3.6 एमबीपीएस का कांस्टेंट स्पीड यहाँ पर दे रहा है नेटफ्लिक्स कंज्यूम करने के लिए। और यहाँ पर नाम आया है seven star digital, Tata play fibre जो पहले टाटा स्काई फाइबर सर्विस था, jio giga fibre, Aritra convergence technologies और एयरटेल एक्सट्रीम फाइबर। ये जो पांच कंपनी है ये फर्स्ट पोजीशन के अंदर आया है। 3.6 एमबीपीएस का कांस्टेंट स्पीड नेटफ्लिक्स स्ट्रीम करने के वक्त कस्टमर्स को यहाँ पर मिला है। सेकेंड पोजीशन आया है 3.4 एमबीपीएस के साथ और यहाँ पर काफ़ी सारा कंपनी है जैसे अलायंस ब्रॉडबैंड है, DVOIS है, Excitel broadband, Hathway, GTPL, one broadband, Spectra, Syncon Infraway, ये सारे कंपनी मेनली सेकेंड पोजीशन के अंदर आते हैं 3.4 एमबीपीएस के स्पीड के साथ। तो यहाँ पर अगर आप ये सारे ब्रॉडबैंड कंपनी के यूज़ कर रहे हैं तो कांस्टेंट 3.4 एमबीपीएस से नेटफ्लिक्स अभी सर्फ हो रहा है जनवरी 2022 के अंदर। अगर मैं थर्ड पोजीशन की बात करता हूं तो थर्ड पोजीशन मेनली 3.2 एमबीपीएस के साथ आते हैं, जहां पर मेनली भारत संचार निगम लिमिटेड, त्रिकोना, यू ब्रॉडबैंड इस तरीके का जो कंपनी है वो आते हैं। और फोर्थ पोजीशन के अंदर आते हैं 2.8 एमबीपीएस के स्पीड से महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड एमटीएनएल का ब्रॉडबैंड कंपनी। एमटीएनएल का कंडीशन काफ़ी ज़्यादा खराब है। बीएसएनएल थर्ड पोजीशन के अंदर आया है, जहां पर जियो एयरटेल बिल्कुल फर्स्ट पोजीशन के अंदर है। जियो एयरटेल, एसीटी फाइबर नेट और टाटा प्ले सर्विस जो वो फर्स्ट पोजीशन के अंदर है। काफ़ी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस जो है वो यहाँ पर ये सारे प्राइवेट कंपनी यहाँ पर दिखा रहा है अपने फाइबर ब्रॉडबैंड सर्विस के साथ। तो दोस्तों ये जो सारे कंपनीज है, जो प्राइवेट कंपनीज है, वो ऐसा क्या अपना रहे हैं जो बीएसएनएल यहाँ पर कर नहीं पा रहे। बीएसएनएल एक टाइम के अंदर भारत के अंदर नंबर वन ब्रॉडबैंड कंपनी था, आज थर्ड पोजीशन के अंदर चला गया सब्सक्राइबर बेस के मामले में। तो ऐसा चीज़ बीएसएनएल के साथ हमेशा क्यों हो रहा है, क्या कुछ प्रॉब्लम्स है बीएसएनएल का? सबसे पहले बीएसएनएल को ये आइडेंटिफाई करना होगा कि भाई देखो हमारे अंदर क्या कुछ प्रॉब्लम्स यहाँ पर हो रहा है। अगर वो आइडेंटिफाई नहीं कर पाते तो आने वाले टाइम बीएसएनएल के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल यहाँ पर हो सकते हैं। आपको क्या लगता है इसके बारे में? डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये सारे अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye, take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसे कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।